दोस्तों, उपवास हम धर्म के कारण करते हैं, लेकिन हमारे पूर्वजों ने इसे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए शुरू किया था। लोग आसानी से उपवास करें, इसलिए इसे धर्म के साथ जोड़ दिया गया। उपवास करने से शरीर की गंदगी को साफ करने का समय शरीर को मिल जाता है और साफ शरीर में कोई भी वायरस नहीं रुक पाता। उदाहरण के लिए, यदि आपको रसोई में एक डस्टबिन कचरे से भरा है और दूसरा खाली है, तो जरा बताइए कि कीटाणु किस डस्टबिन में आएँगे? जाहिर सी बात है, जिस डब्बे में कचरा भरा है उसी में आएँगे। ठीक इसी प्रकार एक व्यक्ति का शरीर साफ है और दूसरे व्यक्ति के शरीर में कचरा भरा पड़ा है, तो जरा सोच के बताइए कि वायरस किसके शरीर में आएगा? आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, जिस व्यक्ति का शरीर गंदगी से भरा हुआ है वहीं पे वायरस जाएँगे। तो इस प्रकार शरीर को साफ करने का सबसे अच्छा तरीका है उपवास। दोस्तों, यदि हम उपवास करते हैं तो आपकी जो प्राण शक्ति होती है उसे पाचन क्रिया से मुक्ति मिल जाती है, यानी कि उसे शरीर में जो भोजन गया है उसे पचाने का काम नहीं करना पड़ता और वो दूसरे काम में, यानी कि शरीर की सफाई के काम में लग जाती है। ठीक वैसे ही जैसे आजकल लोग बाग लॉकडाउन में बैठे हुए हैं और अपने घर की साफ सफाई कर रहे हैं। उपवास भी एक प्रकार का लॉकडाउन ही है। उपवास के दौरान हमारी प्राण शक्ति अंदर जमी हुई गंदगी को बाहर निकाल देती है। उपवास के दौरान प्राण शक्ति शरीर की बारीकी से सफाई करती है और अंदर पड़ी हुई गंदगी को मलमूत्र, छींक, पसीने, कफ के माध्यम से बाहर निकाल देती है। इस प्रकार जब हमारा शरीर अंदर से साफ हो जाएगा तो फिर उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो फिर से बढ़ जाएगी, जिससे हमारे शरीर को किसी भी वायरस से लड़ने के लिए ताकत मिल जाती है। दोस्तों, उपवास अलग-अलग तरीके से किए जा सकते हैं, लेकिन मुझे जो लगता है उपवास को मैंने दो भागों में बांटा है। उस तरीके से आप चाहें तो उपवास कर सकते हैं या आपका जो भी अपना कोई तरीका हो तो आप उसके तरीके से भी अपना उपवास कर सकते हैं। दोस्तों, उपवास का एक तरीका है 16 घंटे के लिए उपवास करना और दूसरा तरीका है बहत्तर घंटे के लिए उपवास करना। दोस्तों, यदि आप 16 घंटे का उपवास करना चाहते हैं तो रात में 8 बजे तक आपको जो भी खाना है वो खा लीजिए और उसके बाद फिर आप कुछ मत खाइए।
अगले दिन 12 बजे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है और आपके शरीर को छोड़ देना है आपकी शरीर की सफ़ाई करने के लिए। 12 बजे के बाद आप चाहें तो आप जो भी खाना चाहें वो खा सकते हैं, लेकिन मैं ये सलाह दूँगा कि उसमें भी आप यदि तरल पदार्थ जैसे नारियल पानी, दाल का पानी, नींबू पानी, संतरे का जूस, खिचड़ी इत्यादि लें तो अच्छा रहेगा। दोस्तों, दूसरा तरीका है बहत्तर घंटे के उपवास का। बहत्तर घंटे में आपको तीन दिन तक उपवास करना होता है। इस दौरान आपको किसी भी तरह का कोई भी ठोस पदार्थ जो है वो नहीं खाना है। आपको सिर्फ़ तरल पदार्थ के ऊपर रहता, रहना है और इसमें जो मेरा अपना अनुभव है उसके हिसाब से सबसे बेहतर जो आ, कोई भी चीज़ है शरीर की सफ़ाई को मदद करने के लिए वो है नारियल का पानी और नींबू पानी, इसके अलावा संतरे का जूस, मौसमी का जूस, किन्नू का जूस। तो इनमें से आपको जो भी उपलब्ध हो आप अपनी सुविधा के अनुसार उसको ले सकते हैं और बहत्तर घंटे का आप उपवास करें। बहत्तर घंटे के बाद आप देखेंगे कि आपके शरीर में एक अलग ही तरह की जो ऊर्जा है वो हो गई है और आपका शरीर इतना ताकतवर हो चुका है कि अब वो किसी भी प्रकार के वायरस से लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। आपकी जो प्राण शक्ति है वो इतनी मज़बूत हो चुकी है कि इस समय आप यदि कंकर पत्थर भी खा लेंगे तो वो उसको भी हजम कर लेगी। दोस्तों, आप लोग सदैव स्वस्थ रहें। इसी कामना के साथ आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।